निम्नलिखित में से किस राजवंश ने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी? ऑप्शन देखकर आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, संगम राजवंश ने। कहीं कहीं ये संगमा राजवंश भी लिखा आता है, तो आपको ये पता होना चाहिए। और इस राजवंश की स्थापना 1336 ईस्वी में हरिहर और बुक्का नामक दो भाइयों ने मिलकर की थी। तो ये भी एग्जाम में पूछा गया है, हरिहर और बुक्का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूके एशियन फिल्म फेस्टिवल में बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया? ये करंट अफेयर्स है, इसको आप नोट डाउन भी कर लीजिए और इसका आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, भगवान भरोसे फिल्म को यूके एशियन फिल्म फेस्टिवल में बेस्ट फिल्म का अवार्ड दिया गया और इस फिल्म के निर्देशक शिलादित्य बोरा हैं। आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजा राममोहन राय ने ब्रह्म सभा के नाम से एक सुधार संघ की स्थापना की थी, इसे बाद में किस नाम से जाना गया? ऑप्शन देखकर आंसर दीजिए। सीजीएल के एग्जाम में ये प्रश्न पूछा गया है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, इसे बाद में ब्रह्म समाज के नाम से जाना गया, जो कि पहले ब्रह्म सभा थी और इसकी स्थापना 20 अगस्त 1828 को की थी राजा राममोहन राय ने। तो अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द संसद शब्द को संदर्भित करता है? ऑप्शन देखकर आंसर दीजिए। ये भी आपके एग्जाम में सीजीएल में पूछा गया है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, राष्ट्रीय विधायिका। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैक स्टिक शब्द का प्रयोग निम्नलिखित में से किस खेल में किया जाता है? ऑप्शन देखकर आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, बैक स्टिक शब्द का प्रयोग हॉकी में किया जाता है। और आपको बता दें कि विभिन्न खेलों के महत्वपूर्ण शब्द जो एग्जाम में पूछे गए हैं या पूछने के लायक हैं, ये वाली पीडीएफ फाइल हमने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करा दी है और इसकी वीडियो भी आपको प्रोवाइड करा दी है। अगर अभी तक आपने वो नहीं देखी है तो देख लीजिए, क्योंकि एग्जाम में ये पूछे जाते हैं। और टेलीग्राम से भी ज्वाइन हो जाइए ताकि नोट्स और वीडियो आप तक लगातार जरूर पहुंचते रहें। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूदृश्य पर या फिर भूपटल पर जल, पवन तथा हिम जैसे विभिन्न घटकों के कारण होने वाले क्षय को क्या कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, ऑप्शन बी उसे अपरदन कहते हैं। इस अपरदन को हम मृदा का कटाव भी बोल सकते हैं, यानी भूमि का कटाव। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक विधि राष्ट्रीय आय के आकलन अथवा गणना करने की एक विधि नहीं है? ऑप्शन एक आंसर दीजिए।
तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, बैंकिंग विधि। और आपको बता दें कि भारत में राष्ट्रीय आय के आकलन की तीन विधियां हैं, आय विधि, व्यय विधि और उत्पादन विधि यानी प्रोडक्शन विधि। तो अगला प्रश्न है, भारत में वायुदूत एयरलाइंस की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन एक आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, वायुदूत एयरलाइन की स्थापना 1981 में हुई थी, जो कि 20 जनवरी 1981 को है। आप चाहें तो नोट डाउन कर सकते हैं। तो अगला प्रश्न है, मच्छर जनित बीमारी के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर वर्ष राष्ट्रीय डेंगू दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन एक आंसर दीजिए। इजी क्वेश्चन है, आपको पता होगा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, यह 16 मई को प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। नोट डाउन कर लीजिए। तो अगला प्रश्न है, अनबुझा चूना यानी क्विक लाइम का रासायनिक सूत्र क्या है? ऑप्शन एक आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, सी ए ओ यानी कैल्शियम ऑक्साइड। तो ये कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न थे जो आपके रिवीजन के लिए महत्वपूर्ण हैं और ये पुराने वर्षों के सी जी एल के एग्जाम के क्वेश्चन थे। तो प्रश्न आपको कैसे लगे आप ज़रूर बताएं। पीडीएफ फाइल और क्वेश्चंस के लिए टेलीग्राम पर ज्वाइन हो जाइए और डेली अपडेट और नोट्स के लिए पेज को फॉलो करके रखिए ताकि नोट्स और वीडियो आप तक लगातार पहुंचते रहें। धन्यवाद, पढ़ते रहिए, अच्छी तैयारी कीजिए।